नवदीब सैनी ने कहा, जिस दिन मैं भारते टीम में आया था, उस दिन मुझे पता चल गया था कि नमसकार भारत और निउजिलेंड के भी तीन वंडे मैचों की सीरीज का दूसरा मैच निउजिलेंड के आकलेंड में खेला गया इस मैच में पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजी लैंड की टीम ने निर्धारित 50 ओवर में 8 विकेट के नुकसान पर 200 तहितर रनों का स्कोर खड़ा किया इस लक्ष का पीछा करने उतरी भार्टे टीम एक समय पर अपना 7 विकेट मात्र एक सुतर वंजा रनों नबदीब सैनी के बीच आठमें विकेट के लिए 6 रनों की बेदरीन सांजेधारी हुई लेकिन इसके बाप भार्टे टीम को इस मुकाबले में 22 रनों से हार का सामना करना पड़ा इस मैच में मिनी हार के साथ ही भार्टे टीम ने इस श्रीख खला को भी गवाद दिया है ऐसे में मैच के समापत होने के बाद इस मैच के दुरान शांदर 45 सन बनाने वाले नबदीब सैनी ने प्रेस कांफरेंस के दुरान कहा कि यहां का वातावरन अलग है और भारत का वातावरन अलग है दोनों ही जगाओं पर किस तरीके से प्लान बनाया जाता है और किस तरीके से अपने प्लान को लागू करना होता है मैं इन सब चीजों पर धयान दे रहा हूँ और उस समय के साथ मैं बेहतर होने की कोशिश कर रहा हूँ रवींदर जड़ेजा के साथ अपनी सांजधारी के बारे में नवदीब सैनी ने कहा जब मैं बल्ले बाजी करने के लिए मैदान पर गया था तो उस समय रन काफी बचे होते हैं तो हमारा प्लान यही था कि जितना हो सके हम खेल को अंते तक ले जा सके हम मैच जीतने के लिए खेल रहें और अंते में हो सकता है कि हम मैच को भी जीत लाएं इस वजह से हम अध तक मैच को ले जाना चाहते थे और कोशिश करना चाहते थे कि हम मैच को जीत जाएं टीम इंडिया के वातावरन के बारे में अब्दीब सैनी ने कहा जिस दिन मैं भाटे टीम में आया था उसे दिन मुझे पता चल गया था कि टीम में इंडिया का महौल किस तरीके का जिस तरीके से एक फैमिली रहती है उस तरीके से टीम इंडिया का वातावरन भी है सैनी ने आगे कहा जिस तरीके से मैं इस मैच में आउट हो गया उस बात का मुझे काफी दुख है क्योंकि उस समय यदी मैं आउट नहीं होता तो शायद इसकी हम मैच को जीत भी सकते इस बात का मुझे हमेशा दुख रहेगा हम मैच को करीब तो ले गए लेकिन मैच में जीत हांसल नहीं कर पाए दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी तो क्मेंट करके बताएं लाइक और शेयर जरूर कीजी और आगे